इस बीच एसबीआई जिसका हमने कुछ देर पहले नंबर्स भी देखे, स्टॉक पहले स्क्रीन पर लेकर आते क्योंकि नतीजों के साथ थोड़ा सा एक अपटिक आया था, लेकिन अब देखिए नियरली एक परसेंट तक का दबाव देखने को मिल रहा है। आ, नतीजे बेहतर है लेकिन उसके आगे कुछ नहीं, कुछ ऐसे अलग नहीं आया, आतिशबाजी नहीं देखने को मिली।
हाँ। बिल्कुल एग्जैक्टली आपने जैसा बोला ना, आतिशबाजी नहीं है। और ये ना आज मैं सुबह सोच भी रहा था कि क्या ऐसा डिलीवर कर देंगे एसबीआई जो यहाँ से इसको रीरेट कर देगा। एक तो उनकी प्रोविजनिंग भी थोड़ी कम हुई है, आई थिंक उसको लेकर भी थोड़ा सा ये मतलब देखना पड़ेगा कि ये जो नेट प्रॉफिट बढ़ा है उसमें कितना कोर ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है और कितना प्रोविजनिंग जो कम की है उसकी वजह से इनका प्रॉफिट बढ़ा है। आई थिंक ये भी जानना हर्षदा बहुत ज़रूरी है। हम सुबह बात कर रहे थे आज की,
वो इनफैक्ट नंबर यतिन ने शेयर किया है तो एस्टिमेट था कि करीब करीब 6000 करोड़ की प्रोविजनिंग करेंगे, 3300 करोड़ की ही की।
हाँ, हाँ। एग्जैक्टली। तो मामला ये है कि जो प्रोविजनिंग कम हुई है और सारा गेम ही इस बार प्रोविजनिंग का था। हमने बोला था कि स्लिपेजेस पे इस बार फोकस मत करिए, इस बार प्रोविजनिंग पे फोकस करिए, क्योंकि वो कैनरा बैंक की प्रोविजनिंग आई थी, उसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा की प्रोविजनिंग आई थी, तो यहाँ पर प्रोविजनिंग इन्होंने काफ़ी कम की है। अब ऑब्वियसली एक इसका कारण ये भी हो सकता है कि ऑलरेडी आप सारी प्रोविजनिंग कर चुके हैं और अब आप, अब आपको अपने एसेट्स अच्छे लग रहे हैं, वो अलग बात है। लेकिन आ, मतलब कोर ऑपरेटिंग प्रॉफिट ठीक ठाक, नंबर खराब नहीं है। अच्छा let me put this way, number खराब नहीं है। और एक और चीज़, ऐसा नहीं है कि स्टॉक यहाँ से कोलैप्स कर जाएगा। मेरे ख्याल से लोअर लेवल पर बाइंग भी आएगी। प्री पोजिशनिंग बहुत हो गई थी एसबीआई में, पिछले तीन चार दिन में काफ़ी बाइंग आई थी एसबीआई में। लेकिन इन नंबर्स को लेकर मुझे लगता नहीं कि कोई ऐसा तोड़फोड़ नंबर है जो आपको वापस ऑल टाइम हाई पे दो दिन में ले जाए। ऐसे नंबर्स मुझे देख के तो नहीं लग रहे हैं कम।
तो इसीलिए वो स्टॉक ऊपरी लेवल से कुछ करेक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, नियरली एक परसेंट नीचे इस समय। इस पर नजरें रहेंगी, इस पर आगे डिटेल में विश्लेषण भी होगा। वीरू गुड आफ्टरनून, बताइए एसबीआई के आगे ऑफ कोर्स आईटीसी का अब इंतजार, लेकिन दूसरे स्टॉक्स जो फोकस।
जी हाँ हर्षदा, एसबीआई में काफ़ी शॉर्टिंग हुई है और अगर आप देखें post numbers suddenly within the banking 23.9% का बिल्डअप इंट्राडे में, यानी अच्छे नंबर्स के बाद काफ़ी शॉर्टिंग हुई है एसबीआई में। सडनली अगर आप देखें ये वाइट डेवलप हुआ है, मतलब अर्निंग्स जब आ गई लगभग लगभग पाँच मिनट के अंतराल के बाद, उसके बाद इसमें काफ़ी शॉर्टिंग शुरू हुई है। इंट्राडे के वाइज को देखिए, आपको क्लियरली एविडेंट है वो। और अगर आप इस अर्निंग का, इस नंबर का इंपैक्ट देखें बैंकिंग में क्या हो रहा है, बैंक ऑफ बड़ौदा और केनरा बैंक, इन दो बैंकों में और शॉर्टिंग शुरू हुई है। मैं इसका उल्लेख आपको निफ्टी पीएसयू बैंक इंडेक्स दिखा के कर देता हूँ। आपकी स्क्रीन पे निफ्टी पीएसयू बैंक।
पहले तो व्यू दीजिए अपना, इससे पहले कि हम आपकी स्टॉक पिक डिस्कस करें। आ, क्या मार्केट सब कुछ पचा चुका है नंबर्स के हिसाब से, और अब क्या व्यू होगा यहाँ पर?
गुड आफ्टरनून अनुज जी, हर्षिता जी, वीरेंद्र जी, बाकी भी जो पैनल में मित्रगण हैं सबको नमस्कार। सही कहा आपने, आ, लगता है कि एसबीआई के नंबर्स जो एक बार थे मार्केट ने डिस्काउंट कर रखा था, क्योंकि पिछले दिनों अगर आप देखो तो जो भी पीएसयू बैंकिंग साइड से जो भी नंबर्स आए थे वो इतने, जैसे अभी हर्षदा बता रहे थे, कोई पटाखे नहीं फूटे टाइप्स, तो उस टाइप के नहीं हुए। अदरवाइज़ मैं समझता हूँ कि ऐसी कोई ख़राबी नहीं आई है। प्राइस टू बुक भी अगर देखो तो 1.2 टाइम्स एफ वाई ट्वेंटी फोर और 1 टाइम्स एफ वाई ट्वेंटी फाइव ट्रेड कर रहा है। नेट एन पी एस कम हुए हैं, नेट इंटरेस्ट इनकम बढ़ के आया है, एन आई एम्स में 10 बेसिस पॉइंट्स की बढ़त देखी गई है। मुझे लगता है कि सारे पायदान पे खरे उतरे हैं नंबर्स। जो थोड़ी बहुत लोगों को आशंका है इस वक्त, वो प्रोविजनिंग जो इतनी लोअर हुई है उसको लेकर के है कि उस कारण से तो कहीं बॉटम लाइन में जम देखने को नहीं मिला। लेकिन फिर हमें ये नहीं भूलना चाहिए था कि लगातार कई क्वार्टर्स से एसबीआई अपनी बैलेंस शीट क्लीनिंग करती जा रही थी, प्रोविजनिंग करती जा रही थी, तो हो सकता है कि प्रोविजनिंग करने के लिए कुछ बचा ही नहीं हो। अदरवाइज इन लाइन नंबर्स हैं, कई पायदान पर तो बीट आया है। मैं समझता हूँ कि अगर यहाँ से कोई प्रॉफिट बुकिंग की वजह से गिरावट आती है या आज एफ एन ओ सेटलमेंट का दिन है इस कारण से गिरावट आती है, तो एक अच्छी खरीदारी का, मध्यम अवधि के लिए अच्छी खरीदारी का मौका बनता है। पीएसयू बैंकिंग स्पेस में अभी बहुत दम बाकी है मैं कहूँगा, और कई स्टॉक्स हैं जो बहुत अच्छे वैल्यूएशंस पे उपलब्ध हैं।
चार्टिकली एक बार इसको एनालाइज कैसा बना है ये। अब प्रशांत, 580 के लेवल्स पर आज ऑफ कोर्स नंबर्स के बाद तेजी नहीं हुई है, लेकिन क्या इस ऐसे जोन में जा रहा है कि शायद अब थोड़ा सा थोड़ी सी थकावट आएगी, यहाँ से आगे बढ़ने के लिए अगला बड़ा ट्रिगर चाहिए?
तो हर्षा जी, सबसे मेन चीज जो मैं देख रहा हूँ वो ये है कि 20 दिनों के एवरेज के ऊपर बहुत कंफर्टेबली ट्रेड कर रहा है 570 के लेवल के ऊपर, और मुझे लग रहा है कि अगर 575, अभी 580 पे 575 तक आ जाए तो डेफिनेटली हम एक रिस्क बेस्ड ट्रेड ट्राई कर सकते हैं। 565 का स्टॉप लॉस रख के 10 पॉइंट की रिस्क होगी, और ये अगर वर्क कर जाए तो वहां से डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि फिर से एक बार 600, 610 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। तो 575 तक की अगर डिप मिल जाए इस वीकनेस में, वो एक अच्छी एंट्री हो जाएगी।
पाँच।